आज के इस वीडियो में हम आपको PhonePe एप्प से LIC premium online जमा करना सिखाने वाले हैं। अगर दोस्तों आप भी PhonePe एप्प के द्वारा अपनी LIC premium online जमा करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन में PhonePe एप्प को ओपन कर लेना है। जैसे दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन में PhonePe एप्प ओपन हो जाएगा तो आपको नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिएगा आपको इंश्योरेंस लिखा हुआ दिखाई देगा। अपने LIC premium online जमा करने के लिए आपको इंश्योरेंस रिन्यूअल के बटन पर क्लिक करना है। तो मैं इसे क्लिक करके सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही आप इंश्योरेंस रिन्यूअल के बटन पर क्लिक करेंगे तो एक नंबर पर देखिएगा आपको लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन यानी एलआईसी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको इसे क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है। जैसे दोस्तों आप एलआईसी के ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे तो सबसे ऊपर आपको अपनी LIC Policy के नंबर डाल देना है, जिस LIC Policy को आप जमा करवाना चाहते हैं। इसके बाद आपको नीचे एक ईमेल आईडी भी डाल देना है LIC premium जमा होने के बाद, ताकि आपको रिसिप्ट इस ईमेल आईडी पर मिल जाए। तो मैं अपने एलआईसी के पॉलिसी नंबर और ईमेल आईडी को डालने के बाद नीचे कन्फर्म के बटन पर क्लिक कर देता हूं। जैसे दोस्तों आप कन्फर्म के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा आपके सामने बिल डिटेल आ जाएगी। यहाँ पर देखिएगा कस्टमर नेम में आप जिस भी व्यक्ति की LIC premium जमा करवा रहे हैं उसका नेम, पॉलिसी नंबर और ड्यू डेट आ जाएगी और कितने रुपए की आपकी LIC premium है वो पैसा देखने को मिलेगा। आपको नीचे प्रोसीड टू पे के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको ऊपर राशि एक बार फिर देखने को मिल जाएगी। आपको नीचे पे के बटन पर एक बार फिर से क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप पे के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपके PhonePe UPI पिन डालने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको अपने छः अंकों के यूपीआई पिन को डाल देना है। तो मैं जल्दी से अपने यूपीआई पिन को यहाँ पे डाल देता हूँ। जैसे दोस्तों हम यूपीआई पिन को यहाँ पर भर देंगे तो इसके बाद देखिएगा हमारी पेमेंट प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी और हमारे सामने इसके बाद कुछ ही सेकंड में LIC premium जमा होने का मैसेज आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी LIC premium जमा हो चुकी है। रिसिप्ट डाउनलोड करने के लिए अब हमारे को व्यू डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना है। जैसे हम व्यू डिटेल्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने देखिएगा व्यू रिसिप्ट का ऑप्शन दिखाई देगा। LIC Premium जमा होने के बाद उसकी रिसिप्ट डाउनलोड करने के लिए आपको भी व्यू रिसिप्ट के बटन पर क्लिक करना है। अब देखिएगा हमारे सामने LIC Premium जमा होने की रिसिप्ट आ चुकी है। नीचे आपको डाउनलोड का बटन दिखाई दे रहा है। आपको डाउनलोड के बटन पर क्लिक करने के बाद इस रिसिप्ट को पीडीएफ फाइल में डाउनलोड कर लेना है। तो मैं अलाउ के बटन पर क्लिक करता हूं तो हमारे फ़ोन में देखिएगा ये रिसिप्ट पीडीएफ फाइल में डाउनलोड हो चुकी है। तो मैं इसे ओपन करके आपको दिखा देता हूं। अब देखिएगा आपके मोबाइल फ़ोन में LIC Premium जमा होने की रिसिप्ट डाउनलोड हो चुकी है। आप चाहे तो इसका प्रिंट भी निकाल सकते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा।